Hello friends, welcome to my channel. आज हम लोग बनाने वाले हैं parwal की एक डेली बनने वाली sabzi जो हमारे घर पे बनती है। तो चलिए देख लेते हैं parwal की एक सूखी टाइप की sabzi जो बहुत आसानी से बनती है और रोज़ की sabzi में नाश्ता वगैरह में पराठे के साथ आप बना सकते हैं। आइए देख लेते हैं कैसे बनेगी ये
parwal की ये sukhi sabji बनाने के लिए जो भी सब्जियां हमें चॉप करनी है वो सारी चीज़ें मैं करके पहले ही रख चुकी हूँ, तो स्टेप बाय स्टेप बताती रहूँगी, तो आखिर तक ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले देखिए सरसों का तेल मैंने फ्राइंग पैन में गरम किया और इसके बाद इसमें पचफोड़न को तड़कने दिया। पचफोड़न जब अच्छे से तड़कने लग गया तब मैंने parwal को डाल दिया है और ऐसे देखिए लंबे लंबे स्ट्राइप्स में काटा है मैंने parwal को। इसे तेज़ आंच पे ही फ्राई करना है। थोड़ा सा जब इसमें अच्छे से देखेंगे कलर आने लगेगा फ्राई होते होते, तब इसमें हम लोग डाल देंगे आलू। और आलू जो है उसको भी हम लोग इसी तरह से लंबे लंबे स्ट्राइप्स में काट के ही डालेंगे। मतलब parwal और आलू का शेप एक जैसा होना चाहिए, sabzi दिखने में अच्छी लगेगी, साथ ही साथ एक बराबर से पकता भी रहेगा sabzi जो भी है। तो ये देखिए आलू भी मैंने इसमें डाल लिया है। गैस की फ्लेम को हमें तेज़ ही रखना है पूरा टाइम। और अब parwal के साथ साथ आलू को भी फ्राई करेंगे और फ्राई होते होते ही इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे ताकि फ्राई होते होते आलू जो है वो सॉफ्ट भी होने लग जाएगा नमक के वजह से। तो इसी तरह से कुछ देर तक फ्राई होने देंगे, अच्छा सा कलर आने देंगे। देखिए कुछ इस तरह से अच्छा सा कलर आ गया है। अब इसमें बाकी की चीज़ें डालने के लिए देखिए मैं सारी सब्जियों को साइड करके बीच में एक स्पेस बना रही हूँ। उसमें सबसे पहले मैं डाल रही हूँ चुटकी भर साबुत जीरा डाल रही हूँ। इसके अलावा इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ अदरक और बारीक कटा हुआ लहसुन। एक के बाद एक सारी चीज़ें डालते जाएंगे और देख सकते हैं आप अदरक मैंने जितना डाला है उससे डबल मैं लहसुन ले रही हूँ, क्योंकि लहसुन का जो फ्लेवर है ना वो मेरा पर्सनली भी बहुत पसंदीदा है। आप चाहें तो आप कम भी डाल सकते हैं। इसके अलावा दो तीन हरी मिर्च डाल देंगे स्लिट करके और इन सारी चीज़ों को बीच में ही पका रही हूँ ताकि अच्छे से ये थोड़ा सा फ्राई हो सके। इसके अलावा इसमें थोड़ा मैं सूखी मिर्च का पाउडर भी डाल रही हूँ। तो लाल मिर्च आप अपने अकॉर्डिंग तीखा कितना चाहिए डाल ही सकते हैं, कम या ज़्यादा। साथ ही साथ मैं डाल रही हूँ इसमें हल्दी का पाउडर। बस इसके अलावा ना इसमें और कोई मसाले की ज़रूरत नहीं है, इसमें ही हमारी sabzi बहुत अच्छी बनेगी। साथ में प्याज टमाटर भी डालेंगे, लेकिन वो सब आप देखते जाइए कैसे हो रहा है। तो सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया मैंने अच्छे से स्टर करके। इसके बाद प्याज भी डाल दी ताकि प्याज जो है वो भी साथ ही साथ फ्राई होता रहेगा। अब सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करके थोड़ा समय दे दे के आपको करना होगा, फ्राई कीजिए, अच्छे से फ्राई करना है मिला जुला के, ताकि सारी चीज़ें एक सार तरीके से फ्राई होती जाएंगी। और इसको देखिए इस तरह से फ्राई होते होते साथ में मैं डाल रही हूँ थोड़ा हरा मटर, क्योंकि मटर का सीज़न ऐसे भी अब देखिए जा रहा है फ्रेंड्स, गर्मियाँ आ रही हैं धीरे धीरे, तो अभी भी फिर भी मार्केट में अवेलेबल है, तो क्यों ना डाल के मटर का भी स्वाद लिया जाए। तो इसीलिए मैंने मटर भी डाल दिया, हालांकि ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं।
तो मटर भी डाल दिया है मैंने और सारी चीज़ों को अच्छी तरह फ्राई करने के बाद आखिर में मैं इसमें डाल रही हूँ टमाटर। टमाटर को भी ऐसे ही लंबे लंबे स्ट्राइप्स में मैंने काट लिया है स्लाइस करके और डाल दी हूँ। अब सारी चीज़ों को जो है बहुत अच्छे से मिक्स करके गैस की फ्लेम अब हमें धीमी करनी है और इसको ढक्कन लगा के पकाना है तब तक जब तक कि आलू सॉफ्ट ना हो जाए। parwal, आलू, टमाटर सारी चीज़ें सॉफ्ट हो जाएंगी। बीच बीच में स्टर करते रहिएगा ढक्कन खोल खोल के और जब देखेंगे कि आलू सॉफ्ट हो गई है, सारी चीज़ें आपस में मिलजुल गई है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, देखिए आपकी सब्जी समझिए बन के तैयार है। आलू को मेनली सॉफ्ट कर लेना है और जब तक आलू सॉफ्ट होगा सारी चीज़ें अच्छे से भून भी जाएंगी। देखिए सब्जी हमारी बन के तैयार है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, अदरक है, लहसुन है, पचफोरन है, तो ये सब्जी बहुत अच्छी बनती है और काफ़ी आसानी से बन भी जाती है, ज़्यादा कोई झंझट नहीं है। तो बस अब आखिर में गैस बंद करने से पहले धनिया की पत्ती डाल देंगे और इसके बाद एक क्विक स्टर दे के गैस को कर देंगे ऑफ। इसे जो है ना सुबह सुबह मॉर्निंग में भी आप चाहें तो ब्रेकफास्ट में गर्मा गर्म रोटी या पराठे के साथ बनाइए, या फिर आप लंच में दाल चावल के साथ भी बना सकते हैं, साथ में डिनर में चाहें तो डिनर में भी बना सकते हैं। देखिए कितनी बढ़िया सब्जी बन के तैयार हुई है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। रेसिपी लगी कैसी है कमेंट में ज़रूर बताइएगा और चैनल पे न्यू है तो मेरी ऐसी ही इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।
फ्रेंड्स, उम्मीद है आप लोगों को मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। कैसी लगी है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी है तो वीडियो पे एक लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलूंगी कल एक नई रेसिपी लेके। तब तक के लिए bye bye, have a good day.